बाबा जी दी प्यारी सत्कार्योग संगा जी रादा स्वामी बहुत ही प्यारे दर्शन और बहुत ही प्यारा सत्संग आज जसी दर्शना ते ही गल करांगे बाबा जी दे सत्संग ते बाबा जी दे वचना विचों और जो पाठी जी ने सत्संग कीता उन्दे विच जो दर्शना दी महमा दसी गई असी ओही मेन पॉइंट्स लवांगे बाबा जी ने पिछले एतवार दे साथसंग विच वी एक अलकई सी कि दर्शन लए नहीं जान्दे दर्शन दित्ते जान्दे हन असी सार्या ने किन्नी वारी बाबा जी दे बाहरी सवरूप दे दर्शन किते हन आजवी किते पिछले कई सालां तो असी बाबा जी दे बाहरी दर्शना दे किन्नी वारी दर्शन किते हन सारी संगत ने लेकिन जी आपा रेशो कड़िये कि किन्ने सात संगी हान जिना नू बाबा जी दे हजे तक अंदर ले दर्शन प्रापत होए हान जिड़ा की मेन मकसद है मेन मकसद है कि जीन्दे जी बाबा जी दे अंदर ले दर्शन करके अपनी आत्मा नू त्रिप्त कर देए ते रेशो बहुत ही ज्यादा काट होएगी गिने चुने सातसंगी होणगे कि जिना दों अंदर ले दर्षना दी प्रापती होई है और बाबा जी वी कहन दे हन की दर्षन दित्ते जन दे हन असी इनना दूरों दूरों तेन तेन चार चार देन दी यात्रा करके बाबाजी दे सिरफ केवल एक मिंट वास्ते बाहरी सवरूप दे दर्शन करदे हां ति इन दे नल कोई मकसद पूरा नहीं हो जान दा हां, बाहरी दर्शन महोल बनां दे हन, अंदर ले दर्शना दा लेकिन बाबाजी बार बार समझां दे हन और पाठी जीवी बार-बार समझा रे हन कि अंदर ले दशना दी कोशिश जीन्दे जी जीवी त मरिये भवजल तरिये जीन्दे जी आपने अख्छान दे विचकार जड़े वज्र कपाठ हन उनानों सिम्रन दे नाल खोल के सिम्रन दे नाल कह रे हन सिम्रन दे नाल सिम्रन दी अवाज दे नाल जिसतरा सी कोई दर्वाजा खड़कांदे हां किसे नू बाहर बुलान वास्ते या अंदर कार दे अंदर परवीश करन वास्ते असी बैल दा परियोग कर दे हां कि सिमरं दे दवारा अखांदे वचकार त्रिकुटी दे विच सिमरं दे नाल दरवाज्या खड़कांदे रहू जदो तक वज्र कपाट नहीं खुल दे तक पेशन्स रखना है पेशन्स नहीं गुआना चाहिदा कि बहुत देर हो गई है वज्र कपाट नहीं खुल ले शब्द तुन सुनाई नहीं दित्ती चोगी बाबाजी केंदे हन कि दर्शन दया मेहर दे नाल मिलने हन लेकिन असी कोशश नहीं छड़नी बाबा जी दी प्यारी सदकार योग संगा जी जे जड़े बाहरी दर्शन हन और अंदर ले दर्शन हन इना देवे चो बहुत ज़्यादा फरक है और में टार्गट है बाबा जी दे अंदर दर्शन करने शब्द तुन सोनके अपनी आत्मा नो त्रिप्त करना एही सब सातसंगा दा दर्शना दा एही मकसद है आज दर्शना दा दिन है हर सतसंगी दे चेहरे ते रोनक है क्योंकि बाहर ले दर्शन प्रपत होय हन परशाद मिलिया है काल बाबा जी दा सतसंग होएगा और बाबा जी दे हर सतसंग दे विच पजन सिम्रन दी गाल जरूर होंदी है कोई भी सतसंग होवे कदी भी पजन सिम्रन मिस नहीं करन दी जड़ी गाल है वो बाबा जी बार बार कर दे हन की पजन सिम्रन नहीं मिस करना आज दर्शना तो बाद पजन सिम्रंदे उपर बोल दे हो एवी बाबा जी ते पाठी जी बार बार एही समझान दे हन कि पजन सिम्रंदे विच सिर्फ अपने माननु काबू करन दे प्रेक्टिस करनी है ते शरीर ते कंट्रोल करना है शरीर नु सिथर करना है चाहे लट्ता सोन हो दिया हन, दर्द हो दिया हन, अभ्यास करना है चोंक्रा मारंता सिमरंत करना ही है मानविच, लेकिन इक कंटा, तेड़ कंटा, जदोवी मोक्का मिले, चोंकडा मारंदा अभ्यास करना है. क्योंकि जदो शरीर थेर होएगा ते मानवी जल्दी थेर हो जाएगा इस करके असी शरीर नू अपने सिथर करना है ते उस तों बाद सिमरंदे द्वारा माननू सिथर करके पजंदे विच बैठ के शबद तो नू सुनना है इस करके बार बार पाठी जी समझा रहे हन कि पजंद सिमरंदे विच कुछ करना नहीं पैंदा केवल बैठन दा अब्यास पहली ता गल कदी वी चोंकडा मारंदे विच मिसिंग ना होवे पजंद सिमरंदे विच सक्सस मिली है या नहीं मिली है बाबाजी कह रहे हैं कि duty समझ के जिसरा सा जो कोई हुकम करदा है मालक के केवल बैठना ही है देड़ दो कंटे ते असी ओ खुकम जरूर पूरा करांगे असे बाबा जी दा एह हुकम पूरा करना है डेड़ कंटा दो कंटे टाई कंटे चोंकडा मार के बैठना है उर मौन दे विच सिम्रन करना है लत्ता दर्द होंदी आहन पेठ दर्द होंदा है दिवार दा सहारा लेलो शरीर सोन होंदा है होली होली जदो असे प्रैक्टिस करांगे ते इस सिम्टम्स अपने आप ही डिसपीर हो जानगे लेकिन चोंकडा मारन दा जो अब्याज है डेड़ दो कंटे दा इंदे विच कदी मिसिंग नहीं करनी सिम्रन करना है उस तो बाद बाबा जी कह रहे हैं पाठी जी समझा रहे हैं कि कुछ मिले या ना मिले जद असी बाबा जी दा हुकम नो पूरा कर दिता अपने सत्गुरु दे हुकम नो पूरा कार दिता ड्यूटी समझ के बैटे हां ते प्रमात्मा साथे इस ड्यूटी दी लाज जरूर रखनेगे ये सार है सत्संग दा ये मतलब है पजन सिम्रन दा दरिशना दा कि बाबा जी दा हुकम पूरा करिये और जदों सी आपनी आ आधता नू पवित्तरता वाले रस्ते ते लेके चल दे हां आपनी आपनू समपूरन पवित्तरता दे दायरे विच रख दे हां ते उन्दे नाल जिन्नी साड़े विच पवित्तरता होएगी साड़े करम अच्छे होणगी उन्नी जल्दी साड़ा पजन सिमरंदे विच मान लगेगा क्योंकि मान बाहर ले रसां दा आधी नहीं होएगा इस करके आपने अहार, विहार, विचार इना तेवी लगाम रखनी है कोई नेगटिव थोट ना आवे, कोई डारवाली थोट ना आवे ते जदो असी अपने अहार, विहार, विचार इना तेवी कंट्रोल रखदे हाँ ते ये वी बड़ी मदद करदे हन पजन सिमरंदे विच सक्सेस वास्ते इस करके असी अपनिया आधतावी बल्दलनिया हन अपना रहन, सेहन, उठना, बैठना, बोलना सब एक सातसंगी वरगा होना चाहिदा है क्योंकि सातसंगी दे जो गुन हन, सातसंगी दा उठना, बैठना, चलना, बोलना, खाना इस सब कुछ अलग होना चाहिदा है उन्दे पहरावे तों, बोल चालतों, पता लगना चाहिदा है कि ए सातसंगी है बाबा जीदा कैन दी लोडना पवे कि मैं नामदान लिया है मैं ब्यास जानदा हाँ, मैं सातसंग सुनदा हाँ, मैं दर्शन करदा हाँ साड़ा अचरंद से कि असी बाबा जीदे दर्शन कार के आए हैं आज शनीवार आज असी बाबा जीदा सातसंग सोन के आए हाँ आज असी पजन सिम्रन कार की आए हाँ और बाबा जीदा आज जो एक मेन पॉइंट की चाहे असी सातसंग ते आ रहे हाँ चाहे असी दर्शना ते आ रहे हाँ लेकिन करों पजन सिम्रन कार की आना है कोई excuse नहीं कि आज दर्शना ते जा रहे हां, सतसंग ते जा रहे हां, ते पजन सिम्रन मिस नहीं करना, सुरे तिन वजी उठो, चार वजी उठो, सब तो पहले पजन सिम्रन दी सेवा कारके, फिर दूसरी सेवा करनी है, फिर दर्शना ते जाना है, फिर बाबा जी दा बाबा जी दी प्यारी सतकार योग संगा जी जादा तो जादा इना प्यारे वचनानू बाबा जी दे प्यारे सत संगान दे जो वचन हान इना नू जादा तो जादा संगा तक शेर करना है और अपनी डिजिटल सेवा नू पूरा करना है बाबा जी दी प्यारी सतकार योग स जंगाजी रादाज सुन्नी